असलाम अलेकुम आप सब लोग कैसे हैं मैं हसन तेमूर इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लोग desktop या laptop के अंदर WhatsApp को कैसे यूज कर सकते हैं अभी तक अगर आपने मेरा channel how to know or do subscribe नहीं किया तो यह इस button के उपर click करके उसको subscribe कर ले और यह आप लोग मेरी दूसरी वीडियो भी देख सकते हैं how to get verified your YouTube channel how to create and setup YouTube channel how to install to WhatsApp on iPhone तो आप लोग मेरे channel को विजल की दिये और और वीडियो देखिए तापके आप लोग के knowledge में और अधाफा हो चके है तो चले lecture शुरू करते हैं तो मैं अपने web browser को open कर लेता हूं और new tab मैं यहां पर type करूंगा w h a t s whatsapp www whatsapp.com और यह आप लोग देख सकते हैं कि whatsapp की यहां पर यहां पर आप लोगों को लिखा हुआ नजर आ रहा है whatsapp web तो मैं इसके उपर क्लिक करता हूं तो यह देखें मुझे जो है वो scan code बता रहा है तो इस scan code को जो है हमने अपने mobile के अंदर scan करेंगे तो हमारा whatsapp यहां पर open हो जाएगा और हम लोग उसको use कर सकते हैं तो यह एक नीची option है keep me sign in अगर आप इसको sign in रहने देंगे तो आप लोग जब भी यह website open करेंगे तो यह आपको login मिलेगा तो अगर मैं आप इसको चाहें तो uncheck कर दें तो इसको फिर आपको हर दफार जो है scan को scan करना पड़ेगा तो आप इसको favorite के अंदर save कर सकते हैं जाके जब आप अपने office में या घर में कुछ use करना चाहें WhatsApp को तो आप लोग simply click करके इसको use कर सकते हैं तो अभी mobile के अंदर देखते हैं तो आप लोगों ने अपने mobile के अंदर से WhatsApp को open कर लेना है और WhatsApp को open करके आप लोगोंने setting के ऊपर जो है वो click कर देना है मैं setting के उपर click करता हूं और यह नीचे लिखा वो आ रहा है यहां पर second option WhatsApp web desktop मैं इसके उपर जैसे click करूंगा तो आप लोग देख सकते हैं यह मेरा webcam जो है वो on हो चुका है और आप लोग मेरे laptop का keyboard जो है वो देख सकते हैं इसको जो है मैं website को scan code है इसके उपर लेक जाएगा तो आप लोग देखिएगा यह जैसे ही मैं इसको यह लेके गया यह देखिए scan code को स्कैन किया है और साथ ही website के अंदर WhatsApp वो on हो चुका है तो इसको आप इस तरह scan करके use कर सकते हैं यहां से आप अपनी profile देखें जो profile picture आपने लगाई होगी वो इजर से आप देख कर सकते हैं आप profile picture चेंज कर सकते हैं अपना नाम चेंज कर सकते हैं यहां से अपना status चैंज कर सकते हैं मतलब आप इसको है चैट वालपेपर ब्लॉग हेल्प तो सेम आपको जो मुबाइल के अंदर अप्शन है वो इधर मिलेंगी तो जैसे ही यहाँ पर मैं किसी कुंटेक्स के ऊपर क्रीक करूंगा तो हम यहाँ पर जो है वो मैसेज भी कर सकते हैं तो मैं यहां से अपना कोई भी दोस्त का जो है वो स्लेक्ट करके तो जो है आप लोग मैसेज बेज सकते हैं तो उसको आपको मैं डेमो दिखा देता हूं यह मेरा दोस्त है कामरान दुबाई मैं इसको पर क्लिक करता हूं तो यह देखें यहां से नीचे जो है मैं जो भी type करूंगा जैसे high तो यह देखें उसको message जो है वो send हो चुका है अगर वो मुझे reply करता है तो मैं वो भी इदर ही देख सकता हूँ यह status आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसको attach file के अंदर picture, videos, camera on कर सकता हूँ, documents बेज सकता हूँ और कोई contact share करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ वो यह देखे setting से अंदर contact info मैस की देख सकता हूँ select message, mute, clear message, clear chat तो इसके अंदर काफी सारी setting जो हैं वो आप कर सकते हैं तो अमीद करता हूँ का आपको जो मेरी वीडियो है वो पसंद आएगी तो मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए अपना बहुत बहुत ख्यार रखिएगा अलाहाफिस्ट